तो दोस्तों वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी को कहना चाहूँगा हैप्पी टीचर्स डे। और इसी के साथ ये भी कहूँगा, देखिए लर्निंग को हमको कभी भी स्टॉप नहीं करना है। मैं भी आप लोगों से कुछ ना कुछ सीख रहा हूँ, आप भी मुझसे शायद कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत सीख ही रहे होंगे। किसी ना किसी वे में हमको यहाँ पर कुछ ना कुछ सीखते रहना ज़रूरी है, क्योंकि लर्निंग जितना हम करेंगे उतनी हमारी अर्निंग होगी। अर्निंग पे फोकस नहीं करना है, लर्निंग पे फोकस करना है। Keep learning ahead of your earning, क्योंकि इंडिविजुअल लेवल पे ग्रो होना ज़रूरी है। और ग्रो हम कैसे होंगे? लर्निंग के थ्रू ग्रो होंगे, ताकि हमारी वेल्थ जो है बनती रहे, हम एक सस्टेनेबल अर्निंग यहाँ पर करें फ्यूचर में। तो उसके लिए चीज़ हमको हमेशा ध्यान रखनी है। चलिए इसी नोट पर वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे टेन फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स के बारे में। बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छी कंपनीज हैं, लेकिन अभी शॉर्ट टर्म हमको ये स्टॉक्स प्रेशर में देखने को मिल रहे हैं, तो अराउंड चालीस परसेंट की करेक्शन पर देखने को मिल रहे हैं। तो अच्छी बात यह है कि इस शॉर्ट टर्म प्रेशर में हमको इस स्टॉक्स में बाइंग करनी है, इस करेक्शन का फ़ायदा उठाना है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में हमको ये स्टॉक ऊपर ही जाते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम एनालाइज करने वाले हैं टेक्निकली, यहाँ पर मैं आपको बाइंग लेवल बताने वाला हूँ, साथ ही साथ कुछ बड़ी अपडेट्स भी हैं कुछ स्टॉक्स के रिगार्डिंग, वो भी साझा करूँगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जो पहला स्टॉक है जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है दोस्तों यहाँ पर इन्फो एज, यानी कि नौकरी डॉट कॉम। और नौकरी डॉट कॉम अपने आप में एक गजब का प्लेटफॉर्म है। जॉब लिस्टिंग की बात करें तो हम को सबसे ज़्यादा लिस्टिंग इसी प्लेटफॉर्म पर देखने को मिलती है और नाइन्टी परसेंट का इसका मार्केट शेयर है। तो ये एक कैश काउ बिजनेस है, ये डेफिनेटली यहाँ से अच्छा खासा ग्रो करेगा। लेकिन इसी के साथ जो इनका स्टार्टअप वाला सेगमेंट है वो मुझे लगता है काफ़ी वेल्थ जनरेट कर सकता है निवेशकों के लिए, अगर अच्छे पास यहाँ पर पड़ गए, जस्ट लाइक जोमेटो, पॉलिसी बाजार और भी यहाँ पर स्टार्टअप लिस्ट होते हुए देखने को मिले जो यहाँ पर इन्फो एज जो इन जिसमें इन्वेस्ट करता है, तो मुझे लगता है ये कंपनी यहाँ से अच्छी खासी वेल्थ बना के देगी। तो इस लेवल पे फोर्टी थ्री परसेंट की करेक्शन है और शॉर्ट टर्म अगर आप देखें तो एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर जो है चैनल पैटर्न को फॉलो करा और अपवर्ड ट्रेंड में है। तो ये नीचे की साइड आप देखिए, ये एक अच्छा खासा इसका सपोर्ट बना है ट्रेंड का, ठीक है, चैनल पैटर्न का सपोर्ट है और यहाँ पर सपोर्ट के आसपास ट्रेड करा, हो सकता है यहाँ से फिर से ये ऊपर जाए। तो आप करंट मार्केट प्राइस पे इसको बाय कर सकते हैं। लंबे समय का नजरिया रखिए, क्योंकि हो सकता है अगर मार्केट करेक्ट हुआ तो ये स्टॉक भी करेक्ट हो जाएगा, तो कहाँ तक आ सकता है, फिर हो सकता है ये आपको थर्टी नाइन हंड्रेड से लेकर चार हज़ार के लेवल पे भी आता हुआ देखने को मिले। तो आपको यहाँ पर और बाय करना है। अपनी कन्विक्शन होना ज़रूरी है दोस्तों, अपनी कन्विक्शन नहीं होगी तो फिर आप इसको बेच के निकल जाएंगे। कन्विक्शन होना काफ़ी ज़रूरी है, तो कन्विक्शन बनाइए, थोड़ा लर्न करिए, अर्न कर, उसके बाद अर्न करेंगे, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर कुछ अच्छी खबरें भी हैं। तो एक तारीख के दिन अगर हम बात करें तो इन्फो एज की एक सब्सिडरी कंपनी है ए सी डी, ठीक है, all check deals India private limited, उन्होंने यहाँ पर नब्बे करोड़ रुपए निवेश किया है four B networks private limited में। हालांकि इन्होंने पहले भी इस कंपनी में निवेश किया है, लेकिन फिर से ही निवेश कर रहे हैं। फोर बी क्या करती है? Is engaged in the business of enabling real estate developers and brokers to communicate with each other and conduct their business via the broker network platform. तो बेसिकली एक प्लेटफॉर्म है जो रियल एस्टेट जितने भी काम होते हैं उसको इनेबल करती है। तो इनका जो नाइन्टी नाइन एकड़ वाला सेगमेंट है उससे यहाँ पर ये चीज़ें इंटीग्रेट होंगी। तो ये अगर यहाँ पर ये इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट है, जिससे कि इनका जो नाइन्टी नाइन एकड़ वाला बिजनेस वर्टिकल है वो यहाँ पर ग्रो होता हुआ देखने को मिले। तो लगातार ये स्ट्रेटेजिक एक्विजिशन आप कह सकते हैं कि स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट ये कंपनी लगातार करती है। सिर्फ 99 एकड़ में नहीं, अगर हम शादी वाले जो है इनके सेगमेंट की बात करें या फिर हम शिक्षा वाले सेगमेंट की बात करें, नौकरी वाले सेगमेंट की बात करें या फिर स्टार्टअप्स की बात करें। अब यहाँ पर एक आर्टिकल्स आर्टिकल के साथ आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा। देखिए अभी आज ही का आर्टिकल है, India's fastest wealth creation in next ten year will be in the internet companies. तो ये ठीक बात है, मुझे भी सही लगता है कि आगे आने वाले भविष्य में इंटरनेट का ही ज़माना होने वाला है। पंकज मुरारका ये कौन है? तो ये कहते हैं ये है रेनेसांस इन्वेस्टमेंट के सीआईओ। तो इनका कहना है कि स्ट्रक्चरल बुल हमको यहाँ पर इंटरनेट कंपनीज में देखने को मिलने वाला है। अगले 10 साल में इंटरनेट इकोनॉमी हमको बनती हुई देखने को मिलेगी और डिजिटाइजेशन और इंटरनेट की जो थीम है वो लंबी चलने वाली है। और इन्होंने इस आर्टिकल में इन्फो एज की भी बात करी है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। इकोनॉमिक टाइम्स का यहाँ पर ये आर्टिकल है, आज ही का आर्टिकल है, इसको पढ़िए, इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें पता चलेगी क्यों इंटरनेट कंपनीज अच्छी है। उसमें एक इंडिया मार्ट का भी मैं यहाँ पर नाम लेना चाहूँगा, हालांकि इस आर्टिकल में नहीं है, लेकिन प्रॉस्पेक्ट अच्छे नज़र आते हैं। तो इंडिया, आप नौकरी डॉट कॉम में डेफिनेटली इस लेवल पे निवेश कर सकते हैं फॉर दी लॉन्ग टर्म। अब यहाँ पर दूसरी जो कंपनी है उसके बारे में बात करते हैं, ये है यहाँ पर बीएसई लिमिटेड, कैपिटल मार्केट से जुड़ी हुई कंपनी, एक एक्सचेंज है दोस्तों। और यहाँ पर हम सभी को पता है सबसे पुराना एक्सचेंज है। तो इस स्टॉक में भी 40% की करेक्शन हमको देखने को मिल रही है। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है और एक अच्छे खासे डिमांड जोन पे हमको देखने को मिल रही है। इस लेवल पे आप देखिए काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर पहले भी सपोर्ट रह चुका है, तो आप इसको बाय कर सकते हैं इस लेवल पे। अगर ये 613 का लेवल ब्रेक करता है तो फिर ये आ सकता है करीब करीब पाँच सौ पाँच सौ पचास के लेवल तक हमको आता हुआ देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आप और इसमें बाय ऑन डिप्स कर सकते हैं फॉर दी लॉन्ग टर्म. हालांकि एनएसई का भी आईपीओ हमको आता हुआ देखने को मिलेगा और वो ज़्यादा बेहतर नज़र आती है, लेकिन for that time till then आप चाहे तो इस कंपनी में भी निवेश कर सकते हैं, नहीं तो आप एनएसई का वेट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी है यहाँ पर डिक्सन टेक्नोलॉजीज, एक और गजब की कंपनी, मैन्युफैक्चरिंग थीम को केटर करने वाली कंपनी। स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो इंडिया का मार्केट एक बहुत बड़ा मार्केट यहाँ पर धीरे-धीरे बनता जा रहा है और डिक्सन यहाँ पर एक ज़बरदस्त इसका बेनिफिशियरी होगा। और अगर आप देखें ऊपरी स्तरों से 35-36% की करेक्शन अभी भी है और एक ट्रेंड लाइन का यहाँ पर जो है ब्रेकआउट हो चुका है। आप देखिए इस ट्रेंड लाइन पे ये जो है रेजिस्टेंस था, कई बार रेजिस्टेंस लिया इसने, यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, अब यहाँ पर ब्रेकआउट होने के बाद एक जो है कंसोलिडेट कर रहा है स्टॉक, ठीक है, ऊपरी साइड पे 200 दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर कंसोलिडेट कर रहा है और विद वॉल्यूम यहाँ पर आ रहा है। देखिए वॉल्यूम के साथ बाइंग हो रही है, कंसोलिडेट कर रहा है, तो पूरे चांसेस यहाँ से स्टॉक भागता हुआ हमको देखने को मिल सकता है। तो आप यहाँ पर भी बाइंग कर सकते हैं, स्टैगर्ड वे में बाइंग करनी है। अब एक अपडेट भी आपको दे देता हूँ डिक्सन के रिगार्डिंग जो आज की डेट में आ रही है। तो इन्होंने दोस्तों यहाँ पर एक एग्रीमेंट साइन किया है गूगल के साथ। देखिए Dixon signs agreement with Google to sub license rights relating to Android and Google TV. तो एंड्रॉयड एंड गूगल टीवी के सब लाइसेंसिंग राइट्स इनको मिल चुके हैं। तो अब यहाँ पर ये कंपनी का मार्केट लीडरशिप और हमको बढ़ती हुई नजर आएगी एलईडी टीवी कैटेगरी में। तो एक बहुत अच्छी न्यूज़ है गूगल से। यहाँ पर गूगल आप सभी को पता है कितना बड़ा एक यहाँ पर ब्रांड है, और एंड्रॉयड और गूगल टीवी की बात करें तो यहाँ पर इनका और ज़्यादा यहाँ पर आप कह सकते हैं कि लीडरशिप इनकी एलईडी टीवी में बढ़ती हुई नजर आएगी। तो अगेन इनको और ऑर्डर यहाँ पर मिलते हुए नजर आएंगे, इनका वॉल्यूम और बढ़ते हुए नजर आएंगे। तो डिक्सन पे भी आप यहाँ पर ज़रूर निवेश कर सकते हैं for the long term. Next company है यहाँ पर Divi's laboratories. Divi's laboratories no need of introduction. तो छत्तीस सैंतीस परसेंट की करेक्शन है, हो सकता है और करेक्शन हो जाए, स्टॉक आ सकता है थ्री थ्री सिक्स जीरो के आसपास। तो आप यहाँ पर इसमें धीरे धीरे बाइंग करते रहिए, लॉन्ग टर्म का नजरिया रखिए। फार्मास्यूटिकल स्पेस में एपीआई सेगमेंट में मार्केट लीडिंग कंपनी है। शॉर्ट टर्म प्रेशर ज़रूर है, लेकिन शॉर्ट टर्म है सिर्फ, लॉन्ग टर्म का नजरिया रखेंगे तो ये अच्छे लेवल से बाइंग करने के, तो आप इसमें बाइंग करिए। जब ये आपको फिर वापस जाएगा करीब करीब पचपन सौ के आसपास, तब आप खुशी मनाएंगे कि यार अच्छा हुआ हमने वहाँ पर उस टाइम बाय कर लिया, क्योंकि ऐसी कंपनीज बहुत ज़्यादा समय तक मुझे लगता है नीचे रहेंगी नहीं। अगर आप इस, इसने अगर थ्री थ्री सिक्स जीरो का लेवल भी ब्रेक किया तो फिर ये अट्ठाईस सौ तक आ सकता है। अट्ठाईस सौ तक आया तो बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर एक रिस्क रिवॉर्ड हो जाएगा, मार्जिन ऑफ सेफ्टी हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं, यह है सोना कॉमस्टार। बहुत ही लाजवाब कंपनी है। ईवी थीम को अगर आपको प्ले करना है तो बहुत बेहतरीन कंपनी है। हालांकि एक मेजर सपोर्ट था उसका ब्रेकडाउन हो चुका है, हो सकता है, देखिए टेक्निकली बात करूं तो ये स्टॉक लगता है कि और करेक्ट हो सकता है, लेकिन अगर आपका लॉन्ग टर्म का नज़रिया है तो यहाँ से आप इसमें SIP करना चालू कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी काफ़ी अच्छी है। कंपनी के पास जिस प्रकार के प्रोडक्ट है उसमें ये मार्केट लीडिंग कंपनी है, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है। विक्रम विवेक सिंह की अगर आप इंटरव्यू सुने तो वो काफ़ी बुलिश नज़र आते हैं अपनी कंपनी पे। कंपनी नए नए प्रोडक्ट्स में उतर रही है जिनकी डिमांड अच्छी है, कंपनी लगातार टाइअप्स करती है, टेक्नोलॉजिकल टाइअप्स करती है, तो अपने आप में बहुत अच्छी कंपनी नज़र आती है। बस थोड़ी सी महंगी ज़रूर लगती है, लेकिन हाँ महंगी क्यों है, क्योंकि इंडस्ट्री को हमेशा से ये ग्रोथ पॉइंट ऑफ व्यू से बीट करती हुई नजर आई और आगे भी करती हुई नजर आएगी। और निवेश करना है तो स्टैगर्ड वे में कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि स्टॉक करेक्ट हो जाए और करीब करीब आपको फिर से ये साढ़े चार सौ के लेवल पे मिल जाए, जो कि मुश्किल लग रहा है लेकिन मिल गया तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी मुझे लगता है यहाँ पर बहुत बेहतरीन होगी सोना के लिए। अब यहाँ पर हम बात करेंगे next H D F C life. इसको मैं काफ़ी टाइम बाद कवर कर रहा हूँ क्योंकि एक लॉन्ग टर्म कंपनी है, इसमें आपको ज़्यादा शॉर्ट टर्म में नहीं देखना है। और एक लॉन्ग टर्म ट्रेंड लाइन का देखिए यहाँ पर ये सपोर्ट ले रहा है बार बार H D F C life, तो यहाँ पर आप इस लेवल पर बाय कर सकते हैं। मुझे लगता है यहाँ से ये ऊपर जाएगा और एक्यूमुलेशन हो रहा है इस स्टॉक में। आप देखिए इस स्टॉक में ये देखिए वॉल्यूम देखिए, एक्यूमुलेशन के संकेत है ये, तो एक्यूमुलेशन हो रहा है, इस लेवल पर बाय कर सकते हैं। धीरे धीरे ऊपर जाएगा, ये बहुत तेज़ी से ऊपर नहीं जाएगा और यहाँ पर मुझे लगता है ज़्यादा करेक्ट भी ये नहीं होगा अब। तो इस लेवल का सपोर्ट है तो यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा। और इंश्योरेंस पेनिट्रेशन जैसे जैसे बढ़ेगा हमारे इंडिया में, तो यहाँ पर जो लीडिंग कंपनीज हैं, जो अच्छी कंपनीज हैं, अच्छे ग्रुप की कंपनीज हैं, वो और भी ज़्यादा ग्रो होती हुई हमको देखने को मिलेगी। तो H D F C life को लॉन्ग टर्म के लिए निवेश कीजिए, दस साल का नजरिया रखिए ऐसी कंपनीज में, यहाँ पर धीरे धीरे अच्छी खासी वेल्थ बनती जाएगी। नेक्स्ट है यहाँ पर लॉरस लैब, बहुत ज़बरदस्त कंपनी है लॉरस लैब। नीचे के स्तरों से यहाँ पर हमने कई बार इसको डिस्कस किया, आई होप आपने यहाँ पर बाय किया होगा। बाय नहीं किया है तो मुझे लगता है आप इसमें अभी भी बाय कर सकते हैं। ये स्टॉक आ सकता है करीब करीब पाँच सौ चालीस के आसपास, क्योंकि ऊपर की साइड एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। आप देखिए इस साइड पे ये जो जोन मैंने बनाया है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है इसका, ये अच्छा खासा रेजिस्टेंस यहाँ पर लेके नीचे आ रहा है, तो हो सकता है ये नीचे आ जाए करीब करीब आपको फिर से एक बार अगर मैं बात करूं तो 540 पे मिल सकता है और उसके बाद आया नीचे ये तो और ये फिर आ सकता है करीब करीब 500 लेवल के आसपास। तो आप यहाँ पर बाइंग करते रहिए धीरे धीरे। अगले 2 से 3 साल में मुझे लगता है यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त ट्रिगर हमको आते हुए देखने को मिलेंगे, जो कि मैं पहले भी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। काफ़ी ज़बरदस्त इनका निवेश यहाँ पर, अ, जो है दूसरे सेगमेंट्स में जा रहा है। अगर मैं, अ, यहाँ पर इनके जेनरिक बिजनेस को छोड़ दूँ तो इनका जो नॉन जेनरिक बिजनेस है, ठीक है, उसमें यहाँ पर, अ, काफ़ी अच्छा निवेश कर रहे हैं, जहाँ पर अच्छे ट्रिगर्स हमको आते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो इसको आप बाय कीजिएगा, इस लेवल पे भी कर सकते हैं। अगर वेट करना चाहते हैं तो करीब इसमें 540 का वेट कीजिए और 540 से लेकर 500 तक का वेट यहाँ पर जो है इसमें एवरेज कर सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी है यहाँ पर एवेन्यू सुपरमार्ट्स, डी मार्ट। जी हाँ दोस्तों, डी मार्ट आप देखिए निचले स्तरों से काफ़ी रिकवरी हो चुकी है और यहाँ पर भी मुझे लग रहा था कि ये महंगा है, लेकिन देखिए कैसे गलत साबित होते हैं कि यहाँ पर महंगा नहीं था दोस्तों। ये देखिए स्टॉक में, ये स्टॉक ऐसे स्टॉक है मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा सस्ते तो हमको देखने को नहीं मिलेंगे। हो सकता है कंसोलिडेट करें, लेकिन बहुत ज़्यादा करेक्शन यहाँ पर नहीं आएगी, क्योंकि long term future cash flow earning visibility यहाँ पर क्लियरली नजर आती है। रिटेल सेगमेंट में बहुत ज़्यादा कंपनी है नहीं डी मार्ट जैसी, और डी मार्ट जहाँ खड़ा हो जाता है वहाँ की अगल बगल का पूरा मार्केट खत्म कर देता है। खुद भी आप गए होंगे, आपको पता होगा। तो अच्छे लेवल पे है, इस लेवल पे भी आप बाय कर सकते हैं। हो सकता है ये करेक्ट हो जाए 4200 तक अगर ये आता है, थोड़ा रिट्रेसमेंट होता है 4200 तक, तो आप इसमें फिर से बाइंग करके चल सकते हैं। एसआईपी कीजिए, लॉन्ग टर्म स्टोरी है, ऐसा नहीं है कि हमको एक साल में यहाँ पर सारी बाइंग करनी है। बाइंग चलती रहिए 2-3 साल तक, जितनी क्वांटिटी इकट्ठी करनी है करते रहिए। मार्केट जब गिरेगा तब ये स्टॉक्स भी करेक्शन में मिलेंगे, तब फिर से बाय करेंगे। तो इस पर भी आप नज़र रखिए, इस लेवल पे कम एक्यूमुलेट कीजिए, 4000 से 4200 के लेवल पे आप इसको ज़्यादा एक्यूमुलेट कीजिएगा। नेक्स्ट कंपनी है यहाँ पर बालाजी अमाइंस। इस स्टॉक में भी काफ़ी लंबा कंसोलिडेशन चल रहा है। आप देखिए इस कंसोलिडेशन में लेकिन एक चीज़ अच्छी हो रही है कि यहाँ पर बाइंग हो रही है, और जैसे कि आपको पता ही है बालाजी स्पेशलिटी का इन्होंने आईपीओ भी अनाउंस कर दिया है। तो आईपीओ आएगा तो जो स्पेशलिटी केमिकल वाला इनका बिजनेस है मुझे लगता है वो ज़्यादा ग्रोथ दिखा रहा है, वो 30% से इनका बिजनेस ग्रो हो रहा है। लेकिन जो अमाइंस वाला इनका सेगमेंट है वो आई थिंक 20-25% के आसपास ग्रो हो रहा है at this point of time. Conservative बात करें 20% के आसपास। तो यहाँ पर बालाजी स्पेशलिटी केमिकल्स में मैं ज़रूर निवेश करना चाहूँगा, लेकिन अगर आप अमाइंस में निवेश करना चाहते हैं तो इसमें भी कर सकते हैं, क्योंकि ये बिजनेस भी अच्छा है और यहाँ पर ही इनका डीएमसी वाला आएगा, जो सोल सप्लायर है, पॉलीकार्बोनेट वाला सेगमेंट आएगा, नए प्रोडक्ट इधर आने वाले हैं इनके काफ़ी अच्छे, और वहाँ पर भी अच्छा, अ, जो है ये ग्रो करेंगे। तो ये दोनों ही कंपनी जब अलग-अलग लिस्ट हो जाएंगी तो यहाँ पर डेफिनेटली हमको काफ़ी अच्छी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो बालाजी अमाइंस भी काफ़ी टाइम से प्रेशर में है, ये जो प्रेशर है मुझे लगता है बहुत ज़्यादा रहेगा नहीं। एक बार जैसे ये 3780 का लेवल क्रॉस करेगा इसमें बहुत अच्छी तेज़ी आएगी और तब तक मुझे लगता है ये कंसोलिडेट ही करेगा, तो आप इसको धीरे-धीरे एक्यूमुलेट कर सकते हैं। लेवल्स की बात करें तो करंट मार्केट प्राइस पे भी एक्यूमुलेट कर सकते हैं और ये करेक्ट होता है तो करीब करीब आपको ये फिर 3100 के लेवल पे भी मिल जाएगा, तो वहाँ पर भी आप इसमें अच्छी खासी बाइंग कर सकते हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों दीपक नाइट्राइट। दीपक नाइट्राइट में करंट मार्केट प्राइस से बाय करते रहिए, अगले 2-3 साल में आपको काफ़ी कुछ यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। मुझे लगता है अगले 2-3 साल में दीपक नाइट्राइट अपने ऑल टाइम हाई से भी काफ़ी ऊपर हमको जाता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि जो कंपनी के एक्सपेंशन प्लान्स हैं, जो कंपनी के प्रोडक्ट पाइपलाइन है, जो कंपनी के डिफरेंट टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स में उतरने वाले हैं, जिस प्रकार ये क्रैम्स की बात कर रहे हैं, क्रैम्स में भी उतर सकते हैं, अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर बेस को यहाँ पर लेवरेज कर सकते हैं। साथ ही साथ इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन प्रोडक्ट्स ये क्रिएट कर रहे हैं। अभी तो इनके पास फिनॉल जो है एक इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन है, साथ ही साथ सॉल्वेंट्स में कई सारे डाउन स्ट्रीम सॉल्वेंट्स में भी इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन क्रिएट करेंगे। तो ये कंपनी डेफिनेटली बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, इसको करंट मार्केट प्राइस पे बाय कीजिए, बाय ऑन डिप्स करते रहिए। 33% की करेक्शन पे है, वैल्यूएशन भी अच्छे हैं। Last but not the least L T I, हालांकि 10 कंपनी हो चुकी है, लेकिन एक और कंपनी मैं आपको बताना चाहूँगा एल टी I. मुझे लगता है दोस्तों आईटी सेक्टर थोड़ा प्रेशर में रहेगा आने वाले 2-3 क्वार्टर में, तो मैं आईटी सेक्टर की कंपनी ज़्यादा डिस्कस नहीं करूंगा। बहुत छोटी-छोटी एसआईपी आप कीजिए, और एसआईपी करनी है तो टीयर 1 कंपनीज में ही रखिए, जैसे कि टीसीएस हो गया, इन्फोसिस हो गया, एचसीएल टेक हो गया, एलटीआई हो गया, ऐसी कंपनीज में ही अभी निवेश कीजिए जहां पर मुझे लगता है बेहतर चांस है, क्योंकि आईटी सेक्टर ग्रो ज़रूर करेगा लेकिन शॉर्ट टर्म प्रेशर में रहेगा, लॉन्ग टर्म का नज़रिया है तो अभी अच्छी कंपनीज में, मैनेजमेंट वाली अच्छी कंपनीज में, ब्लू चिप कंपनीज में, बड़े स्केल वाली कंपनीज में निवेश कीजिए। तो मुझे लगता है एलटीआई आपको फिर से एक बार 3800 के लेवल पे आता हुआ देखने को मिल सकता है, तो यहाँ से आप एसआईपी करना शुरू कर सकते हैं। तो ये हो गई दोस्तों 10 कंपनीज, आई थिंक 10 प्लस 1 हो गई। तो ये कंपनीज में आप धीरे धीरे एसआईपी करते रहिए, लॉन्ग टर्म नजरिया रखिए और यहाँ पर ज़रूर वेल्थ बनेगी। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने ब्रेकआउट स्टॉक्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर मैंने स्टॉक्स दिए हुए हैं शॉर्ट टर्म अपॉर्चुनिटी वाले, तो यहाँ पर भी सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then.